हेलो माइ माउंट लिट्रेंस एंड ग्रीटिंग्स टू अल्ड़ पैरेंस आज की वक्षीट में हमें क्या करना है पता है आपको हमें उन चीजों को सरकल करना है जो चीजें हम स्कूल में देखते हैं ओके सबसे पहले यहां पी क्या दिख रहा है ओके यह तो कमपस बोक्स लग रहा है यह भी हम स्कूल में लेके जाते हैं है न तो इसको भी हम सरकल कर देगे फिर यह है इगलू जो स्कूल में नहीं होता यह है बैक वो भी स्कूल में होता है है न ओके Now, next one is scale वो भी होती है, है न मैम यूज करती है, school में Okay, then pencil ये भी school में होती है crayon, आप color करते हो न तो उसको भी हम circle कर देंगे अभी book तो book से भी हम पढ़ते है, है न तो उसको भी circle कर देंगे Okay, washing machine क्या school में washing machine होती है? नहीं न, क्योंकि washing machine घर में होती है ममा, cloths उसमें wash करती है, है न तो इसको circle नहीं करेंगे Now, next one is black board तो हम इसको भी circle करेंगे क्योंकि मैं board में लिख के आपको समझाती है ठीके, ये है chair आप table और chair पे बैठते हो तो ये भी school में होती है Now, eraser laser की भी जरूरत पढ़ती है न, school में तो इसको भी circle कर देंगे अभी bed क्या school में bed होता है? नहीं, तो इसको circle नहीं करेंगे Now, table, entry area में की table होती है, ऐसी तो इसको भी हम circle कर देंगे ओके, है ना easy work sheet school में क्या-क्या चीज़े होती है उनको हमें circle करना है और work sheet done होने के बाद सब्मिट कर देंगे के, तेंक यू